नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका feedback है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civil.
अट्ठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ने से पहले हमने डिस्कस की थी जो अट्ठारह सौ सत्तावन से पहले गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ आई थी और उनमें हमने देखी थी कि एजुकेशन में क्या-क्या पॉलिसीज़ लाई थी गवर्नमेंट अट्ठारह सौ सत्तावन के पहले, जब कि कंपनी रूल चला करता था। फिर हमने देखा है कि अट्ठारह सौ अट्ठावन से जो है क्राउन रूल आ गया है। तो क्राउन रूल में अब हम देखेंगे कि कौन-कौन सी एजुकेशन से रिलेटेड पॉलिसीज़ गवर्नमेंट लेकर के आई थी और उनका इंडिया में क्या एजुकेशन पर इफेक्ट पड़ा। और हम ये भी समझेंगे कि कुछ पॉलिसीज़ जो अंग्रेज़ी सरकार लेकर के आई थी वो आज भी भारत में एजुकेशन सिस्टम के अंदर मौजूद हैं, काम कर रही हैं। तो हम सबको डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और पूरे टॉपिक को क्वेश्चन के फॉर्म में कवर करते हैं। हमारा क्वेश्चन कह रहा है discuss the development of education under crown rule. Crown rule के तहत शिक्षा के विकास पर चर्चा कीजिए। तो हम बताएंगे कि ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में शिक्षा के विकास का मुद्द-, मुख्य उद्देश्य समाज के एक ऐसे वर्ग का निर्माण करना था जिसे नवनिर्मित कार्यालयों के निचले स्तर पर तैनात किया जा सके, और यह उद्देश्य क्राउन शासन के तहत भी वही रहा। ब्रिटिश सरकार ने भारतीयों को उनकी बेहतरी के लिए नहीं बल्कि वफादार क्लर्क बनाने के लिए शिक्षा दी थी। तो जैसे हमने डिस्कस किया था एजुकेशन सिस्टम अट्ठारह सौ सत्तावन के पहले का, उसमें हमने देखा था कि जैसे जैसे नए नए डिपार्टमेंट्स आ रहे थे, जब एडमिनिस्ट्रेशन का काम ब्रिटिश सरकार ने ले लिया था, वो एडमिनिस्ट्रेशन करने लगी थी, उनके नए ऑफिस बने थे, तो ऑफिस में ऑफिशियल लेवल पर, ऊंचे लेवल पर सिर्फ इंग्लिश लोगों को अपॉइंट किया जाता था। फिर जो नीचे के दर्जे का काम हुआ उसमें कोई भी इंग्लिश नहीं रहता था, उसमें वो इंडियंस को अपॉइंट करते थे। अब ऑफिशियल काम है, लिख-, लिखा पढ़ी का काम है, या अगर रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो नया नया बना था, इन सब के लिए सब माप जोख करना आना चाहिए, मैथमेटिक्स आने चाहिए, कैलकुलस आना चाहिए। तो इन्होंने इंडियंस को एजुकेशन देना शुरू किया। और इंडियंस को एजुकेशन देना, अ, जब क्राउन रूल आया तो मोटिव तब भी वही रहा कि हम इन, इनको अपने ऑफिसेज में क्लर्क लेवल पर इंडियंस को अपॉइंट करना था और इसलिए वो इंडियंस को एजुकेशन दिया कर रहे थे। फिर हम देखेंगे कि ताज के शासन संभालने के बाद कई आयोगों की स्थापना की गई और उनकी रिपोर्टें लागू की गई और समय-समय पर शिक्षा प्रणाली में सुधार किए गए और उनमें से कुछ सुधार आज भी मौजूद हैं। अठारह सौ सत्तावन के बाद गठित आयोग और उनकी सिफारिशें इस प्रकार हैं। तो अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से आयोग अठारह सौ सत्तावन के बाद बनाए गए थे और साथ ही साथ कौन-कौन सी उनकी रिकमेंडेशंस थी जो कि आज भी एग्जिस्ट करती है हमारे एजुकेशन सिस्टम में।
तो सबसे पहला आता है हंटर कमीशन। अट्ठारह सौ चौवन का वुड डिस्पैच था। वुड डिस्पैच को हमने डिटेल में देखा था। तो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है कि वुड डिस्पैच में कौन कौन से रिकमेंडेशन थी, उसे पॉइंट वाइज लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। तो अट्ठा जब अठारह सौ बयासी तिरासी में अपॉइंट होता है हंटर कमीशन, और ये था, इसके हेड थे डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर, और इन्हीं के नाम पे इस कमीशन का नाम पड़ा था। और इसको अपॉइंट किया गया था अठारह सौ चौवन के वुड डिस्पैच की समीक्षा करने के लिए, यानी कि वुड डिस्पैच की जो रिपोर्ट थी अठारह सौ चौवन की, उसको रिव्यू करने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक कमीशन बनाया गया था। और इस कमीशन ने प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा पर अपनी रिकमेंडेशंस दी थी। तो क्या-क्या रिकमेंडेशंस दी थी अब हम देखते हैं। तो सबसे पहली रिकमेंडेशन ये थी कि प्राथमिक शिक्षा यानी प्राइमरी एजुकेशन वर्नाकुलर लैंग्वेज में दी जानी चाहिए। हमने देखा था कि मैकॉले मिनट आया था, उसने कह दिया था कि सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में एजुकेशन दी जानी चाहिए। फिर उसके बाद वुड डिस्पैच आता है, वुड डिस्पैच की आप बताएँगे कौन-कौन सी रिकमेंडेशंस थी नीचे कमेंट में। और इसके बाद जो आता है हंटर कमीशन, हंटर कमीशन कहता है कि प्राइमरी एजुकेशन देनी चाहिए वर्नाक्यूलर लैंग्वेज में। उसके बाद इसने बताया कि जो नए नई नगर पालिकाएँ बन रही हैं, जो नगर पालिकाओं का गठन हो रहा था उस टाइम पे नई, तो हंटर कमीशन ने कहा कि प्राथमिक शिक्षा का नियंत्रण यानी control of transfer of control of primary education municipal board को कर देना चाहिए, municipal board of primary education को पूरा डील करें। उसके बाद इन्होंने माध्यमिक शिक्षा के बारे में बात कही और ये कहा माध्यमिक शिक्षा यानी कि सेकेंडरी एजुकेशन को इन्होंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक था लिटरेरी डिवीजन था और एक था वोकेशनल डिवीजन। लिटरेरी डिवीजन उनके लिए जो कि यूनिवर्सिटी जाना चाहते हैं, आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, जो विश्वविद्यालय की शिक्षा लेना चाहते हैं, तो वो लिटरेरी वाली ब्रांच में चले जाएँगे, साहित्यिक विभाजन में चले जाएँगे। उसके बाद व्यावसायिक विभाजन जो था उसमें था कि जो वाणिज्यिक शिक्षा लेना चाह, व्यावसायिक सॉरी व्यावसायिक शिक्षा लेना चाहते हैं, जो कमर्शियल ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, जैसे कि हो गया कारपेंटर की ट्रेनिंग हो गई, मैकेनिकल ट्रेनिंग हो गई, गाड़ी बनाने की हो गई, इस तरीके की ट्रेनिंग जिन्हें चाहिए, जिससे उन्हें आगे एक तरीके से हम कह सकते हैं स्किल डेवलपमेंट। आज के टाइम में जो चलता है ट्रिपल आई टी टाइप, उस तरीके की अगर शिक्षा लेना चाहते हैं, जो आज के समय का डिप्लोमा हम कह सकते हैं, वो चले जाएँगे वोकेशनल डिवीजन में। तो आज के समय में भी हम देख सकते हैं कि टेंथ क्लास के बाद बहुत सारे बच्चे डिप्लोमा कर लेते हैं, क्योंकि वो एक तरीके से वोकेशनल ट्रेनिंग होती है। और बहुत फिर उसके बाद जिन्हें यूनिवर्सिटी एजुकेशन लेनी रहती है, हायर एजुकेशन लेनी रहती है, फिर वो ट्वेल्थ करते हैं, फिर यूनिवर्सिटी करते हैं। तो ये वोकेशनल ट्रेनिंग वाला अगर हम देखें तो ये एक, एक तरीके से कॉन्सेप्ट आता है हंटर कमीशन की रिपोर्ट से।
उसके बाद महिला शिक्षा के लिए जो पर्याप्त सुविधाएँ थी, जो इनएडिक्वेट फैसिलिटीज़ थी, उन पर भी डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की रिपोर्ट ने प्रकाश डाला था। और इनकी रिपोर्ट के बाद शिक्षण सह परीक्षा विश्वविद्यालय कई सारे स्थापित हुए और पंजाब विश्वविद्यालय अठारह में स्थापित हुआ और इलाहाबाद विश्वविद्यालय अठारह सौ सत्तासी में स्टैब्लिश होता है। तो आपको ये इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की डेट याद रखनी है क्योंकि यूपी के जो स्टैटिक जीके है उसमें कभी ये पूछा जा सकता है। तो 1887 में स्टैब्लिश हुई थी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी। उसके बाद आता है रैले कमीशन 1904 में और रैले कमीशन के रिकमेंडेशन पर आता है भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम यानी इंडियन यूनिवर्सिटीज़ एक्ट 1904। 1902 में आता है रैले कमीशन। तो 1902 में भारत में विश्वविद्यालयों की स्थिति और संभावनाओं को देखने के लिए और उन पे उपाय सुझाने के लिए रैले आयोग का एक स्थापना की जाती है रैले की अध्यक्षता में। और रैले आयोग की सिफारिशों के आधार पर 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया जाता है। और इस अधिनियम के प्रावधान क्या थे अब हम देखते हैं। तो देखिए 1900 के करीब बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ खुल गई थी। अब ये प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ जो खोला करते थे वो तो या तो रूलर्स हुआ करते थे, इंडियन रूलर्स, या ज़मींदार होते थे। और इसमें बहुत सारे इंडियंस यूथ जो थे उन्होंने एडमिशन लिया हुआ था। और यूनिवर्सिटी के माध्यम से अब एक नेशनलिज्म का बेस तैयार करने का मौका मिल गया था उन्हें। तो यहाँ पे राष्ट्रवादी नारे दिए जाते थे, यहाँ पे राष्ट्रीयता की बातें की जाती थी और अंग्रेज़ों को ये लगने लगा था कि लोगों में नेशनलिज्म फैल रहा है और वो अंग्रेज़ी सरकार एक तरीके से डर गई थी। और इसी नेशनलिज्म की भावना को कर्व करने के लिए इंडियन यूनिवर्सिटीज़ एक्ट लाती है गवर्नमेंट 1904 में और उसमें फिर काफ़ी सारे प्रोविजंस आए। तो अब हम देखते हैं कौन-कौन से प्रोविजंस थे। तो सबसे पहला प्रोविजन था कि यूनिवर्सिटी में स्टडी और रिसर्च पर अटेंशन दिया जाए, अध्ययन और शोध पर अधिक ध्यान दिया जाए। उसके बाद दूसरा था विश्वविद्यालयों में जो अध्येता हैं उनकी संख्या और उनके कार्यालय की अवधि को कम कर दिया गया और इन अध्येताओं को यानी फेलोज को नॉमिनेट करने के पावर दे दी गई ब्रिटिश गवर्नमेंट को। उसके बाद सरकार को ये पावर दे दी गई कि ये विश्वविद्यालय के सेनोट को, सेनेट को विटो कर सकती है। और जो मैंने कहा ना जैसे कि प्राइवेट कॉलेजेस जो इंडियन रूलर्स या ज़मींदार बनाए करते थे, इन कॉलेजेस को एफिलिएट करने की किसी यूनिवर्सिटी से काफ़ी कड़ी शर्तें कर दी गई कि जल्दी कोई कॉलेज एफिलिएट ना हो पाए जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनसे। उच्च शिक्षा और विश्वविद्यालय शिक्षा में सुधार के लिए पाँच साल के लिए प्रतिवर्ष पाँच लाख रुपए की स्वीकृति की भी बात कही गई थी।
फिर उसके बाद आती है government resolution on education policy 1913, शिक्षा नीति पर सरकार का संकल्प 1913। तो हुआ क्या था कि 1906 में बड़ौदा राज्य में सभी के लिए अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा की शुरुआत कर दी गई थी। तो उस टाइम के जो राष्ट्रवादी नेता थे उन्होंने ब्रिटिश सरकार पर जोर डाला कि ऐसी शिक्षा नीति लाएँ, ये भी सबको एजुकेशन प्रोवाइड कराएँ। तो 1913 में इसी बात के लिए सरकार ने एक शिक्षा नीति पर एक संकल्प लाया, लेकिन उस संकल्प में सरकार ने किसी भी कंपलसरी एजुकेशन की जिम्मेदारी नहीं ली। सरकार ने कहा कि हम इंडिया से इलिटरेसी को रिमूव करेंगे, लेकिन सबको एजुकेशन प्रोवाइड कराएँगे, ऐसा कोई वादा सरकार ने नहीं किया। सरकार ने जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स थी उनसे कहा कि आप गरीब और पिछड़े वर्ग के लोगों को प्राथमिक शिक्षा प्रदान करें मुफ्त में। उसके साथ ही साथ इन्होंने प्राइवेट पार्टिसिपेशन को एनकरेज किया कि प्राइवेट पार्टिसिपेशन हो और जो पढ़े लिखे लोग हैं और जो अमीर लोग हैं वो निचले वर्ग की शिक्षा को स्पॉन्सर करें। उसके बाद आता है सैडलर विश्वविद्यालय आयोग 1917 से 1919। तो सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन बना था और सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन बेसिकली बना था कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं और उनके समाधान देने के लिए। लेकिन फिर धीरे-धीरे करके इस कमीशन की जो रिकमेंडेशंस थी उन्हें बाकी यूनिवर्सिटीज़ पर भी लागू कर दिया गया था। तो क्या रिकमेंडेशंस थी इस कमीशन की, हम देखते हैं। तो सैडलर आयोग ने सेकेंडरी एजुकेशन पर यानी माध्यमिक शिक्षा पर ध्यान केंद्रित किया था। हमने देखा डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर के कमीशन ने प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के बारे में रिकमेंडेशंस दी थी और सैडलर कमीशन ने सेकेंडरी एजुकेशन के बारे में रिकमेंडेशंस दी थी। अब इनकी रिकमेंडेशंस ये थी कि 12 साल की स्कूली शिक्षा दी जानी चाहिए। जैसे पहले था टेंथ के बाद वो यूनिवर्सिटीज़ जा सकते हैं लोग, लेकिन सैडलर कमीशन की रिपोर्ट के बाद 2 साल और जोड़ दिए गए, टेंथ प्लस 2 साल का इंटरमीडिएट। तो इंटरमीडिएट लेवल जो एजुकेशन का जुड़ा है, ये मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट लेवल, ये सैडलर कमीशन की रिपोर्ट पे जुड़ा है जो आज भी हमारे सिस्टम में एग्जिस्ट करता है। तो इन्होंने कहा 12 साल की स्कूली शिक्षा होनी चाहिए, मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट होना चाहिए और इसके बाद विश्वविद्यालय में 3 वर्ष का डिग्री कोर्स होगा। तो जो आज का एजुकेशन सिस्टम हमारा चल रहा है, अभी हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी नहीं लागू हुई है और जो हमारी पुरानी एजुकेशन पॉलिसी है इसमें पूरा यही सिस्टम इसी तरीके का चल रहा है, tenth plus ten plus two, फिर उसके बाद यूनिवर्सिटी कोर्स 3 साल का ग्रेजुएट डिग्री। तो आपको चलिए एजुकेशन पॉलिसी से याद है, आप नीचे जो एजुकेशन पॉलिसी किस किस ईयर में इंडिया में आई है और अब तक कितनी बार आ चुकी है ये कमेंट सेक्शन में बताइएगा। उसके बाद इन्होंने जो बिखरे हुए समृद्ध कॉलेजों के बजाय विश्वविद्यालयों को केंद्रीकृत करने की मांग करी, यानी कि जो सेंट्रलाइज्ड यूनिवर्सिटी एक होनी चाहिए, जो स्कैटर्ड एफिलिएटेड कॉलेज है वो सिस्टम हटाया जाए, इनका ये कहना था। उसके बाद इन्होंने महिला शिक्षा, वैज्ञानिक और तकनीकी शिक्षा और शिक्षा प्रशिक्षण शिक्षा यानी टीचर्स ट्रेनिंग पर भी ध्यान केंद्रित करने की बात कही।
और 1920 में प्रांतीय सरकारों ने भी सैडलर कमीशन की सिफारिशों को अपना लिया, यानी कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने भी इनके रिकमेंडेशंस को माना। और 1916 से 1920 के बीच में सात यूनिवर्सिटीज़ खुली हैं, पटना में, मैसूर में, बनारस, अलीगढ़, डेक्का, लखनऊ और उस्मानिया में। इसके बाद हम हार्टॉग कमेटी 1929 में जो आई थी उसके रिकमेंडेशंस देखेंगे, लेकिन उससे पहले मेरे पास आपके लिए इन्फॉर्मेशन है कि स्टडी फॉर civil services के पेड ग्रुप्स स्टार्ट है। आप नीचे दिए गए नंबरों पे कांटेक्ट करके इन पेड ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इन सारे वीडियोस की पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसके साथ ही साथ आपको बहुत सारे अलग पीडीएफ प्रोवाइड करी जाएँगी जिससे आपका सारा सिलेबस कवर होगा। और इसके अलावा आपकी मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी, आंसर्स को रिव्यू भी किया जाएगा। आपकी प्रिपरेशन बहुत स्ट्रांग हो जाएगी। नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट करें और ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करें। तो हम देखेंगे हार्टॉग कमेटी 1929 में बनी थी और इसे बनाया गया था रिकमेंडेशन देने के लिए एजुकेशन के डेवलपमेंट पे। और इसकी रिकमेंडेशंस थी कि इसने कहा कि प्राथमिक शिक्षा पर जोर देने की ज़रूरत है, लेकिन इसने ये भी कहा कि कोई भी अनिवार्यता नहीं है शिक्षा देने की, यानी शिक्षा की बाध्यता नहीं होनी चाहिए, कंपल्जन नहीं होना चाहिए। उसके बाद इस कमेटी ने सुझाव दिया कि जो एवरेज स्टूडेंट्स हैं, जिन्हें कि बहुत ज़्यादा शार्प स्टूडेंट नहीं है, जो टेक्निकल ट्रेनिंग नहीं ले सकते हैं, इस तरीके के स्टूडेंट्स को एट्थ क्लास के बाद वोकेशनल ट्रेनिंग दी जानी चाहिए, जिससे वो आगे जा कर के अपना जीवन यापन कर सके। उन्हें या तो कारपेंटर का काम सिखा दिया जाए या टेक्निकल थोड़ा काम सिखा दिया जाए, रिपेयरिंग का काम सिखाया जाए, इस तरीके से उन्हें वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाए जिससे वो अपना जीवन यापन कर सकें। और जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हैं, जो बहुत इंटेलिजेंट हैं, उन्हें आगे जाकर टेक्निकल एजुकेशन देनी चाहिए। उन्हें एट्थ के बाद उन्हें टेंथ करना चाहिए, फिर ट्वेल्थ करना चाहिए, फिर यूनिवर्सिटी की एजुकेशन लेनी चाहिए या टेक्निकल एजुकेशन लेनी चाहिए। तो एट्थ क्लास तक का डिवीजन हार्टॉग कमेटी ने किया था। आपको ये पॉइंट याद रखना है कि एट्थ के बाद वोकेशनल ट्रेनिंग का सुझाव दिया था हार्टॉग कमेटी ने। उसके बाद 1944 में आता है सार्जेंट प्लान। 1944 में सरकार के शैक्षिक सलाहकार सार्जेंट ने एक योजना तैयार की जिसे केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड ने तैयार किया था। और इस सार्जेंट योजना की सिफारिशें क्या-क्या थी? सार्जेंट योजना ने कहा कि आयु समूह के हिसाब से अलग-अलग लेवल पर शिक्षा दी जानी चाहिए। तो आज के समय में भी जो हमारा एजुकेशन सिस्टम, अभी हमारी एजुकेशन पॉलिसी जो करंट चल रही है, उसके हिसाब से जैसे कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा यानी प्री प्राइमरी एजुकेशन तीन से छः साल की एज में दी जानी चाहिए, प्राइमरी एजुकेशन छः से ग्यारह, हाई स्कूल ग्यारह से सत्रह और फिर तीन साल का यूनिवर्सिटी कोर्स। और हाई स्कूल ग्यारह से सत्रह में वो दो साल का जो इंटरमीडिएट कोर्स है वो भी इंक्लूडेड रहता है।
उसके बाद इन्होंने दो प्रकार के उच्च विश्वविद्यालयों की भी सिफारिश की थी, एक अकादमी के लिए और एक व्यावसायिक और तकनीकी प्रशिक्षण के लिए, यानी कि दो तरीके के हाई स्कूल्स बनने चाहिए, एक एकेडमिक और एक वोकेशनल ट्रेनिंग के लिए। जैसे कि इसके पहले वाली कमेटी में हमने देखा था, उन्होंने भी सिफारिश की थी। तो आप कमेंट में बताइए कि कौन सी कमेटी थी जिसने सबसे पहले दो डिवीज़न क्रिएट किया था। इसके बाद आता है इसके तकनीकी, व्यावसायिक और कला शिक्षा देने की भी सिफारिश की थी। और इसके अलावा इसने शिक्षकों के प्रशिक्षण, शारीरिक शिक्षा और मानसिक और शारीरिक और मानसिक रूप से विकलांगों के लिए शिक्षा की योजना पर भी जोर दिया था। तो सार्जेंट प्लान ने विकलांगों की शिक्षा पर भी जोर दिया था और शिक्षकों के प्रशिक्षण और शारीरिक शिक्षा पर भी जोर दिया था। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, कभी स्टेटमेंट के फॉर्म में पूछा जा सकता है कि फिजिकल एजुकेशन के ऊपर किसने सबसे पहले बात कही थी। उसके अलावा फिजिकली और मेंटली हैंडीकैप्ड की एजुकेशन के बारे में किसने बात कही थी। और सार्जेंट प्लान का उद्देश्य था कि आने वाले 40 वर्षों के भीतर इंग्लैंड में जो शिक्षा का लेवल है वो ही लेवल इंडिया में बना दिया जाए। उसके बाद आती है Wardha scheme of education, Wardha scheme of basic education, बुनियादी शिक्षा की वार्धा योजना जो कि 1937 में आती है। जब कांग्रेस चुनाव जीतती है और कांग्रेस की गवर्नमेंट बनती है तो उस टाइम पर कांग्रेस में काफ़ी सारे एजुकेशन से रिलेटेड भी प्लान बनाए जाते हैं। 1937 में शिक्षा पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया था और इसमें एक प्रस्ताव पारित किया गया था। उसके बाद जाकिर हुसैन कमेटी ने बुनियादी शिक्षा के लिए एक राष्ट्रीय योजना तैयार करी थी। तो ये हमें नाम याद रखना है, जाकिर हुसैन जी की अध्यक्षता में ये सारे जो रिकमेंडेशन है ये आई थी। और ये सारी रिकमेंडेशंस इन्फ्लुएंस थी गांधी जी के आइडिया से। गांधी जी के प्रिंसिपल्स जो थे, उनके आइडियाज़ जो थे, उनसे ये इंस्पायर्ड थी। और इनकी मुख्य सिफारिशें क्या थी हम देखेंगे। तो इस रिकमेंडेशन में क्या गया था कि लर्निंग थ्रू एक्टिविटी, यानी गतिविधि के माध्यम से हमें बच्चों को शिक्षा देनी चाहिए, सिखाना चाहिए। तो जैसे कि आज के समय में अब लोग ये चीज़ अडॉप्ट कर रहे हैं, स्कूल्स में भी अडॉप्ट की जा रही है। जैसे जापान के स्कूल में और बहुत सारे स्कूल्स में ऐसा होता भी कि बच्चों को ट्रेन किया जाता है, उनको खेलते खेलते उन्हें सिखाया जाता है, तो उससे बच्चों के को समझ में भी ज़्यादा अच्छे से आता है और उनका इंटरेस्ट भी बना रहता है। तो इसी एक तरीके की शिक्षा की बात इंडिया में कही गई थी इस कमेटी में, वार्धा कमेटी की रिकमेंडेशंस में। और इस शिक्षा में ये भी कहा गया था हस्तशिल्प को, हैंडीक्राफ्ट्स को भी इंक्लूड किया जाए सिलेबस में। तो उससे ये होता कि जो बच्चा थोड़ा बड़ा हो गया है वो हैंडीक्राफ्ट्स बना के उसे बेच के अपनी खुद का खर्चा निकाल सकता था, अपनी एजुकेशन खुद से पूरी कर सकता था, मतलब एक तरीके से वो इंडिपेंडेंट बन सकता था। उसके बाद ये कहा गया था पहले सात साल की शिक्षा मुफ्त होनी चाहिए और मातृभाषा में होनी चाहिए।
कक्षा दो से सात तक हिंदी में शिक्षा मिलनी चाहिए और कक्षा आठ के बाद ही अंग्रेज़ी को जोड़ा जाना चाहिए। और छात्रों को आसपास की कम्युनिटी से जोड़ने के लिए उनके कम्युनिटी एक सर्विस टाइप की एक चीज़ प्रोवाइड करानी चाहिए स्कूल में। यानी कि जैसे कि स्कूल के आसपास कोई पार्क है तो बच्चे वहाँ जाके कुछ कर सकें मतलब सफ़ाई कर सकें वहाँ पे तो एक तरीके का एक सफ़ाई का नेचर इनकलकेट उनमें हो पाएगा। या आसपास अगर कोई ऐसा इलाका है जहाँ पे झुग्गी झोपड़ी वाले रहते हैं तो किसी तरीके कभी उनको खाना प्रोवाइड कर दें, या मतलब एक तरीके से कम्युनिटी में पार्टिसिपेट करें जिनमें एक मॉरल वैल्यूज़ उनके अंदर इनकलकेट हों। तो ये पूरा सिस्टम तैयार करने की कोशिश की गई थी। लेकिन उसके बाद कांग्रेस रिज़ाइन कर देती है और ये स्कीम पूरी तरीके से लागू हो नहीं पाती है। उसके बाद इंडिपेंडेंस के बाद जो हमारा एजुकेशन सिस्टम बनता है वो काफ़ी हद तक वेस्टर्न एजुकेशन से प्रेरित रहता है। और एक तरीके से अगर हम समझें कि ये एजुकेशन सिस्टम अगर हमारे सिस्टम में आया होता वर्धा स्कीम का, तो हमारी एजुकेशन का लेवल काफ़ी अलग हो सकता था। जैसे जापान ने अपना ही सिस्टम ऑफ़ एजुकेशन बनाया हुआ है और बहुत सारे देश हैं ऐसे कि यूरोपियन कंट्रीज़ हैं इधर नॉर्वे के और फिनलैंड साइड के, यहाँ का एजुकेशन सिस्टम बहुत अलग है। तो इसी तरीके का अगर हमारा इंडिविजुअल एजुकेशन सिस्टम आया होता, जैसे कि वर्धा स्कीम में दिया गया था, तो सिनेरियो काफ़ी अलग देखने को मिल सकता था। और फिर इंडिपेंडेंस के बाद किस तरीके से एजुकेशन डेवलप हुई है, कौन-कौन से एक्ट्स आए हैं, इसे भी हम आगे आने वाली वीडियो में आफ्टर इंडिपेंडेंस की जो मॉडर्न हिस्ट्री है उसमें डिस्कस करेंगे। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है। बने रहिएगा चैनल के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.